So guys techanicaldiporam channel में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूँ Copyright strike के बारे में कि किस प्रकार से अपनी चैनल पे Copyright strike आती है। तो यहाँ पे 2022 में आपको सक्सेसफुली यूट्यूबर बनना है तो आपको Copyright strike के बारे में जानना होगा कि किस प्रकार से आपकी चैनल पे Copyright strike आती है, किस तरीके से आप भूल करते हो, क्या है Copyright strike, सब कुछ हम जानेंगे इस वीडियो में। तो देखते रहिए पूरी वीडियो। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपके चैनल पे Copyright strike आती है तो काफी सारा प्रभाव पड़ता है चैनल पे। तो फर्स्ट हम बात करेंगे तो यहाँ पे Copyright strike यहाँ पे दो प्रकार की आती है, यानी कि, कि आपकी वीडियो को डिलीट नहीं किया जाता। और यहाँ पे दूसरी बात करते हैं तो यहाँ पे आपकी वीडियो को यहाँ पे रिमूव किया जाता है, यानी कि आपके चैनल से वीडियो डिलीट किया जाता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए और यहाँ पे आपको खास बात ये ध्यान रखना है, यानी कि आपकी चैनल पे Copyright strike आती है जब भी आती है, यानी कि फर्स्ट टाइम आती है या दूसरी टाइम तीसरी टाइम जब भी आती है तो आपको वीडियो डिलीट नहीं करना, वो आपको खास बात ध्यान रखना है। हम आगे बताते हैं, यानी कि आप वीडियो बनाते हो, जो भी वीडियो बनाते हो तो उसमें आप एक सेकंड का या तीस सेकंड का या पूरे मिनट का आप कंटेंट यूज करते हो तो यहाँ पे आपको Copyright strike आ सकती है। लेकिन यहाँ पे जब तक सामने वाले बंदे आपको Copyright strike नहीं भेजता तब तक आपको कॉपीराइट नहीं आती। लेकिन यहाँ पे बड़े-बड़े यूट्यूबर होते हैं उसको यहाँ पे यूट्यूब ने यहाँ पे कंटेंट आईडी दी गई है, जिसकी वजह से यहाँ पे यूट्यूब को पता चल जाता है कि इस बंदे ने यहाँ पे यूज़ किया है अपने वीडियो में इस तरीका का कंटेंट। तो यहाँ पे यूट्यूब खुद यहाँ पे आपको भेजेगा Copyright strike. तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, किसी का यहाँ पे कंटेंट आईडी यूज़ नहीं करना है, यानी किसी की वीडियो हो, इमेज हो या तो कोई म्यूजिक हो, वो आप यूज़ करते हो और यहाँ पे सामने वाले ने यहाँ पे आपको Copyright strike भेज दी तो यहाँ पे आपको आपकी चैनल पे Copyright strike आ सकती है। तो यहाँ पे आपका बचने का चांस कोई भी नहीं होता। लेकिन यहाँ पे मैं आगे बताने वाला हूँ क्या ऐसा काम करें कि जिसकी वजह से आप बच सकते हैं। आप किसी का कंटेंट यूज़ करते हो और यहाँ पे सामने वाले ने यहाँ पे परमिशन देता है तो आपको Copyright strike नहीं मिलती। लेकिन यहाँ पे आपको परमिशन नहीं है और तब जाके आप यूज़ करते हो तो आपको Copyright strike मिलती है। लेकिन यहाँ पे वो खुद यहाँ पे Copyright strike भेजता है तब जाके यहाँ पे आपको Copyright strike मिलती है। लेकिन यहाँ पे आपको Copyright strike भेजता है तो आपकी आईडी पे यहाँ पे मेल आता है यूट्यूब से कि आपकी चैनल पे यहाँ पे Copyright strike भेजी है, तो उसकी ईमेल आईडी यहाँ पे रिट्रैक्ट दिस वीडियो, इसमें जाके आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाती है ईमेल आईडी और यहाँ पे इसको आप कांटेक्ट करके यहाँ पे आप सुलझा सकते हैं, यानी कि आप इसको रिक्वेस्ट कर सकते हैं और यहाँ पे अपनी Copyright strike जो भी यहाँ पे भेजी है वो यहाँ पे वापस ले सकते हैं। इसी टाइप का आप रिक्वेस्ट करते हो और यहाँ पे वो सामने वाला बंदा यहाँ पे रिक्वेस्ट वापस ले लेता है तो आपको आपकी चैनल बचने का चांस होता है। इसके लिए आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट करना पड़ेगा।
लेकिन बड़े बड़े यूट्यूबर यानी कि ब्रांड चैनल वालों का यहाँ पे कंटेंट आप यूज़ करते हो और यहाँ पे यूट्यूब ने खुद यहाँ पे आपको भेज दिया Copyright strike, तो उससे आपको नहीं बच सकते। यानी कि आप जितना कोशिश करो उतना आप कोई भी बच नहीं सकते। आपको स्ट्राइक यहाँ पे तीन महीने तक पड़ी रहेगी, यानी कि नब्बे दिन तक यहाँ पे आपकी चैनल पे Copyright strike पड़े रहेगी। लेकिन यहाँ पे तीन महीने में आपको तीन स्ट्राइक मिलती है तो आपकी चैनल को टर्मिनेट किया जाएगा। तो इसी बात का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे आप किसी का यहाँ पे कंटेंट यूज नहीं कर सकते। और यहाँ पे दूसरी आईडी बनाते हो इस मोबाइल से या इस ईमेल आईडी से, तो यहाँ पे आपकी चैनल नहीं बन सकती। कि आपको Copyright strike मिल गई है पहली चैनल पे और यहाँ पे इसी ईमेल आईडी से या तो इसी फ़ोन से आप बना रहे हो तो आपको दिक्कत हो सकती है, या तो अपना चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, या तो यहाँ पे आपकी चैनल फिर से यहाँ पे टर्मिनेट किया जाता है, वो सब यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसका भी आपको ध्यान रखना होगा। इसीलिए आपको क्या करना है, आपको नया मोबाइल के साथ नई ईमेल आईडी के साथ आप यहाँ पे Youtube Channel बनाते हो फिर से, तो आपकी चैनल काफ़ी अच्छी ग्रो कर सकती है। फर्स्ट यहाँ पे Copyright strike मिलती है तो आपको वार्निंग स्ट्राइक दिया जाता है और यहाँ पे आपकी चैनल पे जो भी वीडियो है उसको यहाँ पे रिमूव किया जाता है, यानी कि दूसरों को नहीं दिखाई जाता। लेकिन यहाँ पे आप इसका थंबनेल यूज़ किया है तो उसको चेंज कर सकते हैं। इसका वीडियो कंटेंट यानी कि छोटा सा वीडियो आपने यूज़ किया है तो उसको आप एडिट कर सकते हैं। म्यूजिक ऐड किया है तो आप म्यूजिक भी यहाँ पे दूसरा लगा सकते हैं, उसी टाइप का आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे यूट्यूब से आप वीडियो फिर से यहाँ पे अपलोड कर देते हो तो यहाँ पे आपका Copyright strike copyright strike जो भी मिला है वो यहाँ पे आपका हट जाएगा। लेकिन यहाँ पे नब्बे दिन तक तो आपको दिखाई देगा कि इस वीडियो में यहाँ पे Copyright strike भेजा है और यहाँ पे सामने से मेल आ जाता है कि आपकी स्ट्राइक को यहाँ पे हटा दिया गया है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहाँ पे आपको सही तरीके से छोटा सा यूज़ किया है कोई भी कंटेंट, तो इसी तरीके से आपका बचने का चांस थोड़ा सा रहता है कि आपको जिसने Copyright strike भेजा है और यहाँ पे सही तरीके से यानी कि आपने कंटेंट यूज़ किया है और यहाँ पे आपको भेजा है, तो आपको एक ही काम करना है, इसको रिक्वेस्ट कीजिए और यहाँ पे जल्द से जल्द आपकी Copyright strike जो भी भेजी है उसको वापस ले ले। इसी तरीके से आपको कुछ पैसा देना पड़ेगा या तो कोई भी ऐसा काम करना पड़ेगा जिसकी वजह से यहाँ पे स्ट्राइक वापस ले लेता है और यहाँ पे आपकी चैनल यहाँ पे टर्मिनेट नहीं किया जाता। लेकिन यहाँ पे आपको इसको कांटेक्ट करके यहाँ पे रिक्वेस्ट करना पड़ेगा। कि चैनल पे नब्बे दिन में तीन स्ट्राइक आ जाती है तो आपका बचने का चांस सेवन डेज होता है, यानी कि सात दिन में आप जो हो सके वो आप कर सकते हैं। यानी कि आपको सात दिन में यहाँ पे जिसने आपको भेजा है Copyright strike उसको आप बात करके यहाँ पे हटवा सकते हैं या तो, लेकिन यहाँ पे आपको स्ट्राइक यहाँ पे नहीं हटती तो सात दिन के बाद यहाँ पे आपकी चैनल को टर्मिनेट किया जाता है। और यहाँ पे मैं आगे बताता हूँ, यानी कि आपकी चैनल पे यहाँ पे कोई भी कंटेंट यूज नहीं किया और तब भी जाके यहाँ पे स्ट्राइक आ जाती है तो आपको क्या करना है।
तो यहाँ पे आपको फेक स्ट्राइक आ जाती है तो आपको एक बात का ध्यान रखना है, यानी कि यहाँ पे आप काउंटर नोटिफिकेशन यूट्यूब को भेज सकते हैं, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे आपकी चैनल को चेक किया जाएगा कि है सच में यहाँ पे इस बंदे ने यहाँ पे यूज़ किया है या नहीं, और यहाँ पे आपने नहीं किया और यहाँ पे आप सच है तो यहाँ पे सामने वाले बंदे ने जो भी जो भी जिसने आपको भेजा है उसको यहाँ पे प्रूफ मांगेगा यूट्यूब कि किस तरीके से यहाँ पे आप इसको स्ट्राइक भेज सकते हैं। और यहाँ पे इसके पास यहाँ पे सबूत नहीं मिलता तो उसको ये स्ट्राइक मिल सकती है या तो इसकी चैनल को दिक्कत हो सकती है, इसी टाइप का प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन यहाँ पे आपको जब भी यहाँ पे स्ट्राइक मिलती है तो आपको पहले देखना होगा कि मेरे को इस वीडियो में स्ट्राइक भेजी है, मैंने ऐसा क्या यूज़ किया है जिसकी वजह से यहाँ पे मेरे को स्ट्राइक मिली है। तो यहाँ पे आपको उस वीडियो को आपको डिलीट नहीं करना, नहीं तो आप काउंटर नोटिफिकेशन यहाँ पे सबमिट नहीं कर पाओगे। तो उसी बात का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे आपने यहाँ पे सही तरीके से यहाँ पे काउंटर नोटिफिकेशन भेज दिया और यहाँ पे आप सच है और यहाँ पे आपने कुछ भी यहाँ पे कंटेंट यूज़ नहीं किया तो यूट्यूब खुद यहाँ पे आपकी चैनल डिलीट की गई है तो यहाँ पे आपको दे देता है। और यहाँ पे आपकी वीडियो को यहाँ पे डिलीट कर दिया है तो आपको वापस मिल जाता है। यहाँ पे यूट्यूब खुद यहाँ पे चेक करता है, चेक करने के बाद यहाँ पे आपने कुछ भी यहाँ पे ऐड नहीं लगाई, यानी कि कुछ भी आपने यूज़ नहीं किया तो आपको वापस मिल जाता है। तो इसी बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे मैं लास्ट में बताने वाला हूँ, यानी कि आपको क्या ध्यान रखना है। तो यहाँ पे फर्स्ट बताते हैं, आप जिस वीडियो बना रहे हैं उस वीडियो में आपको यहाँ पे कोई भी यहाँ पे कंटेंट यूज़ नहीं करना है, यानी कि आपको वीडियो यूज़ नहीं करना, आपको म्यूजिक यूज़ नहीं करना, या तो कोई इमेज यूज़ नहीं करना जिसकी वजह से आपको कॉपीराइट आ सके, यानी कि नहीं। दूसरी बात यह है कि आप जब भी आपको स्ट्राइक मिल जाती है तो आपको वीडियो डिलीट नहीं करना। तीसरी बात यह है कि आपको जब भी यहाँ पे स्ट्राइक मिल जाती है तो आपको वेट करना होगा और यहाँ पे आपने कोई भी गलती की तो यहाँ पे नब्बे दिन तक आपको वेट करना होगा, कुछ भी आपको नहीं करना। और यहाँ पे आप जिस वीडियो में अपलोड करते हैं उसी वीडियो को आप अपलोड करते जाइए और यहाँ पे अपनी चैनल को आगे बढ़ाते जाइए। लेकिन यहाँ पे आप फिर से यहाँ पे कोई भी यहाँ पे कंटेंट यूज नहीं करना, उसी बात को आपको ध्यान रखना है। सो गाइस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए और यहाँ पे नई नई वीडियो आप देखते रहे। हम मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक जय माता जी, वंदे मातरम।